साही राम, मैं बिर्दमों सुरी स्वागत करता हूँ आपका अपने इस चैनल में आज हम बात करेंगे कर्ज मुक्ति का स्टीक उपाए कर्ज मुक्ति कैसे हो सकती है यदि आप पर बहुत कर्जा चड़ गया है, आप आर्थिक तंगी में है तो आप अपने वजन का कच्चा कोईला, जितना आपका वजन है उतना कोईला, तीन माह में एक बार जल्ब परवा की दिए और फिर उसके बाद परतेक रवी बार, रवी बार को ये जल्ब परवा करना है उसके बाद परते एक रभी बार आच सो ग्राम कच्चा कोईला जल परवा करते रहें तीन महीने में एक बार अपने वजन का कोईला कीजिए और परते एक रभी बार आच सो ग्राम कच्चा कोईला जल परवा करते रहें और साथ में काले सफेद तिल गोड़ जीनियाटा विरिख्ष के करीब जमीन में दबाते रही है इससे आपको कर्ज मुक्ती मिलेगी और बहुत जल्द मिलेगी यदि आप ये नियम से करते हैं तो पक्की बात है कि कर्ज मुक्ती होना शुरू हो जाएगी समय लगता है क्योंकि यदि बहुत बड़ा कर्ज है आमदन भी नहीं आ रही है तो पहले ये जो उपए है आपकी आमदन ही शुरू करवाएगा फिर तब ही आपका देरे देरे कर्जा उतरना शुरू होगा पर तो इससे मान सिक तनाव कम होगा रोग मुक्ती होगी परिवार में शांती आने लगेगी और कर्ज रहते हुए भी आप खुश रहने लगेगे और फिर ऐसे सादन बनेंगे कि आपका कर्ज उतरने लगेगे कर्ज तब ही उतरता है जब पैसे आने शुरू होते हैं पैसा तब ही आता है जब काम चलता है काम तब ही जलता है जब हमारे ग्रह शान्त होते हैं ग्रह तब ही शान्त होते हैं जब हम उपाय करते हैं तो उपाय कीजिए आपको लाव मिले करते हैं आप मुझे इजाज़त दीजिए यदि आप मुझे संपर्क करना चाहते हैं अपनी जनम पत्री दिखाना चाहते हैं यह कोई आपका सवाल है तो किरपया वाटसेप कीजिए लिख कर कीजिए तीन ता दिनों जो आप मिल जाता है फोन मत कीजिए वाटसेप कीजिए मेरा नमबर है 981-44-50802